तो सबसे पहले हम बात करें अपनी इस UPGK की क्लास में तो UP के एक्जाम में चाहें UP Judiciary हो, UP APO हो या फिर आफकी UP PCS हो तो UP का Local और Current Affair दोनों आती हैं और यही Current Affair ते National Current Affair बनकर बड़ा Important रोल निमाती है जैसे भारत सरकार की कोई योजना या भारत सरकार का कोई प्रोजेक् यह है और उसका उद्गाटन हुआ है वो किन जिलों से संबंदित है तो यह बड़ा आप लोगों का Info डेक्ट है अब सबसे पहले वे हम बात करें UP की तो UP में आप लोगों को याद रखना है कि यूपी में जो बनारस है यानि वारानसी है ठीक है वारानसी को जूप है या को और उनाइडेशन दो हजारीक में बनाता इसने क्या करा है सांस्क्रितिक और पर्याटल कल्चरल and tourism राजधानी सको बनाया यह को याद रखने एसे ओक मेंबर जो है भारत और पाकिस्तान ये कोशन कुछा जाएगा भारत और पाकिस्तान इसमें 2017 में एड होई तोटल किपने मेंबर हैं आप बात करते हैं तो बरानसी में आया तो जुड़ी और बाते जान लेते हैं बनारसी में आप लोगों सुना होगा आप लोगों कि कासी विस्वनाथ कोरीडूर बना रहे हैं कि यह आप लोग रखेंगे एक पॉंट पॉर्टेंट है और हाप पर कासी विस्वनाथ एक मंदीर है इसका भी दुआरा से मिर्मार हो रहा है, यह आप लोगों को याद रहे हैं, कासी विस्वनाथ टेंपल के नाम से, ठीक है? जाकी मतला जो 26 जनवरी 26 जनवरी को 2022 को परेड में इसको क्या मिला इसको मिला पहले नंबर पर ठीक है तो यह जो है चुना गया इसको इसको इए आप लोग याद रखेंगे आप लोगों को याद रखने हैं क्या कि इस बार हमारे हाँ पर कोई भी चीप गैस्ट नहीं आया था यह आप लोग याद रखेंगे बहुत ही एक्जाम पॉंटोरी से इंपोटेंट कोशन है आपके एक्जाम में यहां से कोशन बने गई बनेगा कि लिए यहां तक समझ में आ रहा है आप लोग यह हमारी लाइब क्लासी देख रहे हैं और यह लाइब क्लासी यह वाली क्लास में यूटुब पे भी अपलोड करूंगा तो चाहूं कि यूटूब पे भी आप लोग इसको बाद में देख सकते हैं ठीक है आगे अगर बात करें उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश में एक्जाम पॉइंटोंगे से अगर हम बात करें तो एक है सयद मौधी बैटमिंटन टूनामेंट नोट कर लेंगे क्या सयद मौधी बैटमिंटन टूनामेंट तो सबसे पहले आपको यह याद रखना है कि यह किस खेल से संबंदित है यह है किस से बैटमिंटन से सबसे पहले किस से याद रखना है बैटमिंटन से यह है और दूसरा अगर हम बात करें तो बैटमिंटन के साथ साथ आप लोगों को याद रखना है इस पे जीता विनर कोन में true कि भी किवी ली इस को जीता है यादराएं कि अब अब सिंसे मुझे यादर आ आए ओलम्टिक गेंस में फिक-वी कौन सा मैडल जीता है ब्रॉंच मेडल जीता है ठिक ब्रॉंज मेडल किसमे जीता है नियता पिर इंदू करे और यह ओर नहीं को याद रखने और यह और सिंदुने जीता है यह को याद रखने है और अगर बात करें तो किसको हराया इंहों कि इन्होंने हराया है मालविका मालविका को याद रखे हैं मालविका को इन्होंने हराया है क्लियर है अब यहां पर एक छोटा साथ की रिवीजन आप लोगों को करा देंदा यह है ओलंपिक 2020 2020 के बारे में कुछ देख लेते हैं भारत का इस खान क्या है और भारत की किन-किन प्लेयर्स में कौन-कौन से मैडल जीते हैं तो भारत की अगर हम बात करें तो ओवर ओल्टालीस में नंबर पर ना आ था और यह जापांड में हुआ था 2021 सबसे पहले हम लोग नीरत चोपड़ा किसका नाम देखते हैं नीरत चोपड़ा का यहां रखेंगे 87 पिसंगल 58 मेटल का पहला पहका और कौन सा मेडल जीता था गोल्ड मेडल भारत का आप लोगों को पता है एक स्वन एक गोल्ड प्लस दो सिल्वर और आपके अगर हम ब यहाद रिखेंगे टोटल कितने मेडल जीते भारत ने सेवाट जीतने कितने सेवन साथ पदक जीते varias नामबर पर रहा था मी डुस्टी धार कौन है रजत पदक जीतने वाले यानि सिल्वर मेडल जीतने वाले तो बताईए किसी को पता है कमेंट करके आप लोग बता सकते हैं तो रजत पदक जीता है दो लोगों ने एक है कौन से रवी कुमार रवी कुमार दहिया ठीक है इन्होंने जीता है कुस्ती में ठीक है और द दूसरे जो है वो है आपके ब्रभीकमार के बाद है। दूसरे जिनों ने जीता है वो है आफ सी कि भी मिरा भाई चानुुww आक्वल में हमें ने है क्या रहार हूं आप लगों को Hani कि इसी के समय विल्कत हो नी है मुझे बता सकते आगे आगल बात करें तो चार अलग अलग कौन से मैडल जीते बरॉंस मैडल ब्रॉन में कौन क्यों से एक क्यों है अगर हम बात करें तो वह की टीम भारत की में पीवी सिंद्धु पीवी सिंदु ने ठीक है याद रखेंगे लवलीना ने लवलीना और एक और बजगी है कौन है इनका नाम आप लोग बताएंगे एक और है जिनको का नाम बजरंग पूलियक तो यह चार नाम आप लोगों को याद रखने एक्जाम पॉन्डॉब्यों से ठीक है अगर हम इस आप लोग लिख लेंगे यूनाइटेड बाई इमोशन ठीक है इसको आप लोग लिख सकते हैं वेरे वेरे इंपोर्टेंट है आप लोगों के एक्जाम पॉन्डॉब्यों से और सुभांकर था मिराई तोबा आगे आप लोग अपने यूपी की करण नफिर पे चलते हैं माध स्गय agent यूपी के बारे पोजपने लिए आपके आप लोग ने देखा होगा हाली में हम बात करें तो आप लोग उसे पूछा जा सकता है कि अभी उत्तिर प्रदेश में क्या हुआ है एक ताच मार्चा हुआ है ौहे ताज मार्चा आप लोग नोट करने दोटगे की एक है गुड महुसब गुड महुसब दो हजार बाहिस एक है हुनर हाट हुनर हाट हुनर हाट दो हजार बाहिस अब ये मैचिंग में आप लोगों से आ सकते हैं किन-किन सहरों में किन-किन जिलों में इनका आयज़त हुआ तो ताज महुसब से आप लोग देख पा रहे होंग किसके नाम सी पता लग रहा है कहां पर आगरा वे हैं कहां पर आगरा गुण महुस्थ आप लोग याद रखेंगे लखनाव और हुना रहाट है रामपुर ठीक है किले रहे सभी को आगे बने यहां तक सब को क्लियर समझ में आ रहा है यहां वेरी वेरी इंपोटेंट है वेरी वेरी इंपोटेंट है इसकी द थीम आप लोग लिख लेंगे ताज के रंग आजादी के अमरत नहसक रखेंगे ठीक है और कि इसके ताजगिर यह आप लोग याद रखेंगे हैं हालकि जो हुनर हाइट है इसका सरकार समय समय पर कराती रहती है लेकिन इसका जो व्यापक रूप से टहनी वार सरकार ने कराया तो रामपूर को चीनित किया गया उसके बाद सब्सक्राइब होता है कि सभी जो भी उस राजिये के कुसल कारीदर है और कुछ ऐसी चीज़े जानते हैं जो अपनी चंता के अनुरूप उसको विक्सित कर लेते हैं जैसे कोई कलाकिर्थी बना देना कोई नेट टेकनोलोजी से मसीन बना देना कुछ भी चीज आप लोग ब पाता है शार्ट टैंक उसी तरह से कोई छोटी छोटी चीजों का इंवेंशन करना उसको ही हुनलार्ट आयोजी किया जाते हैं आगे बढ़े मैं किसी को कोई दिक्कत तो नहीं यहां तक जल्दी बताएगा फटा फट से ताकि मैं आगे बढ़ू आगे बढ़ू अब इसमें बढ़ा इंपोटेंट है और वह है क्या गंगा एक्सप्रेस तो आप लोग इसको नोट कर लेगे गंगा एक्सप्रेस तो यह यूपी का बल्कि पूरक भारत का अब तक का सबसे बढ़ एक्सप्रेस वह होगा इसको आठ लाइन में किया जा सकता है यह आप लोगों को याद रहे कि मोदी जी ने क्या करा इसकी डेट आप लोग याद पर रखेंगे 18 दिसंबर 2021 को किसी में बाई पीम मोदी पेम मोदी जी ने इसका उद्भाटन करा कहां पर सहां जहां पोड़ इसका नाम आप लोग लोट कर लेंगे वेरी वेरी इंपोड़ेट अब मैंन बात यह नहीं यह तो सबच्चे याद कर लेंगे अब आप लोगों से सिक्वेंस में लगवाएगा क्या जिलो के नाम कि यह किन कि जिलो से होकर बुजरता है तो आप लोग मेरट से स्टार्ट सब्सक्राइब को कि ब्रकाइब होगा को रहाइब होगा ओर यह मेरट के बाद मेरट पर आप लोग लिक्रे मेण हैं के वर तीन आ विक्टे करना technique कर्यां के बुलन सहर, नमबर तीन पर बुलन सहर आगया, नमबर चार पर आप लिखेंगे अम्रोहा, अम्रोहा के बार आप लिखेंगे नमबर पांच पर संबल, संबल के बार आप लिखेंगे नमबर छे पर बदाईयू, बदाईयू के बार आप लिखेंगे, नमबर साथ पर हुआ पूए संहांजांपूर ही कि अ ठीक है नबर आठ पर आप लोग लिखे इस हांजांगे पूर हर्डूई लिखिया आप लोग नया तक इनको 9 जरूर करते रहें आप लेकिए कि अपर आप लिखेंगे नमबर नाइन कर उनाव प्रतापगड , प्रतापड और प्रतापगड के बाद, लिखेंगे आपन मआपका काइन। नवर 11 पर र्याग राज इसमें छूट गया है पृ्याग राज एक छूट गया है इसमें कोण सा मेरट हापूर बुलंसेर अमरोह संबल बदाएं हर्दोई आ गया है इसमें हर्दोई आ चुका है टोटल बारा है एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा यह दो बार लिखा गया ठीकिए दस ग्यारा और बारा तो टोटल बारा जिलों से होकर यह गुजड़ेगा कि लिए कितने जिलों से बारा यह आपको रखने इनका किरम जो लिखा है मैंने वैस्ट टू इस्ट की रह लिखा है यह भी आप लोग यार लखे यानी पच्छिन से पूरब कि लिए रए इसमें लगनाव सामिल नहीं है यह आप लोग नौट कर लेंगे इसमें लगनाव सामिल नहीं हो आगे बढ़े बाई जल्दी बताइएगा आगे बढ़े आगे पढ़ें अब देखिएगा किसी ने पूछा है कि प्रियाग राज में कहां खतम होगा तो प्रियाग राज के पॉइंट लिख लेंगे जुदापुर दांडू जुदापुर दांडू में यह खतम होगा तो आप लोग नौट कर सकते हैं और टोटल लंबाई भी इसकी लिख लेना आप लोग 594 किलोमेटर 594 किलोमेटर जो है यह इसकी टोटल डिस्टेंस होगी जो मेरट को लिंक गएगा सीधा प्रियाग राज से आगे बढ़ें भाई सब चीज के लिए है सभी को समझ में आ रहा है मेरे को बता दीजेगा आप लोग बहुत ही इंपोर्टेंट है अब देखेगा उत्तर प्रदेश का बजट उत्तर प्रदेश के बजट से जुड़ी ही कुछ बाते हम लोग देखेंगे यूपी का बजट दो हजार 22 और 23 यहा अलग कि टीचर्स कोचिंस में कोई नहीं कराते हैं इनको फिर भी टार्गेट फॉर आई क्योंके माधियां से आप लोग इन चीजों को भी जानने को पूरा मोगा मिलेगा यहां पर ऐसा नहीं कि हिस्ट्री जोग्रफी और इन चीजों में समय निकाल दिया है मेरी पूरी क भी आप लोग बना लेंगे क्या दिखलेंगे गयें हूं घल एक उतन मैं था ओई मैं था ओई आप लोग समझे ओगे पर मंटेंट बोलते हैं फिर आप लोगों का पूल खाधियां खाधियांता खाने पीने की चीजों का प्रोड़क्षें है फोल तीलहन लिख लिए लिए आलू आलू लिखे लेगे इसके बाद दिखेंगे दूद ठीक है दूद के बाद लिखेंगे आप लोग गन्ना और गन्ने का भुतान करने लिए इन चीजों के प्रोडक्शन में यह यूपी हमारा कौन सी रेंग है पहली रेंग है मैं कि दुरोगे इस सब को याद होगी चीज बताएए और भी बहुत सारी चीज उम्हें पहले नंबर ग談 जैसे जन्ट संथ्या में जैसे भे रोज गारी में हाला की सरकार ने भेरोज दारे के आपर 18 मर्सेंट से घंटा dip तो पॉइंट एट परसेंट बताया है तो बेरोजगारी में भी हम पहले नंबर बन है ठीक है क्लियर है तो ग्यों है मैं था ओएल है ठीक है मैं था ओएल कुल खाद्यान जैसे कुल टोटल खाने पीनी के चीजों का प्रोडेक्शन में और कुल तिलंग तिलंग मतलब जो से अगार रखनी है अब आगे बात करते हैं अगे अगर हम यूपी की बात करें तो ये यूपी में कैक्या कि यूपी में कुछ स्कीम तो практи एक सीrek किसान्समालने सीच किसान्समालने तो यह पूछ लेता है एक्चुल पर यह इस्टार्ट तो हुई थी 24 फरवरी 2019 से कहां से गोरकपुर से लेकिन यूपी के किसान इसमें किस डेट से इसको जो है उन्हें प्रोफिट दिया जा रहा है तो आप लोग चाओ तो लिख लेगे 14 सितंबर लिख लेगे आप लोग दिसंबर 2018 दिसंबर 2018 तक के लोगों को यूपी में बस यूपी की डेट आप लोगों को यह याद रख लिए आगे बढ़े भाई समझ में आ रहा है सभी को आप लोगों को कि इसी तरीके से हमारी क्लाश है आप लोगों को मिलते रही दो अब पीम किसान की ओजना है कि आप लोगों को पते हैं के अंदर सरकार किये विस्द की तहली ऐसी स्कीम है जो किसानों को डाइरेक्ट बेनिफिट दे रही हैं उनके खाते में सबसेडी के तोर पर डाइरेक्ट पैसे डाल रही हैं सुरुबात में इसमें केवन दो एकड़ व क्या है अगर हम बात करें तो छे हजार रुपे पर यह उनको दिया जाता है तीन इस्ट्रॉल में यानि थ्री इमाइज में आगे बड़े माई समझ में आरा है सभी को उत्तरप्रदेश के बजट में एक बात और कही उन्होंने इतलने कि उन्होंने कहा की यूपी पांच एकस्प्रेस्तारश वे बन रहे जो गिसी बेश्य किसी भी राज अगये बनने वाले सरवादिक हैं तो इस लिस्ट में आप लोग एकेयो और एकस्प्रेस्वे और जो हैं आप लोग याँ लोगों याद रख सकते से उप्वे में यूपी में और लोगों को याद रखने थे और गंगा एक्सप्रेस में 12 राज्यों से आए तो आप लोगों को यह याद रखना है आगे अगर हम बात करें तो यूपी में पांच ही पांच ही इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहे हैं अंतर्रास्ति एयरपोर्ट बन जाएंगे दो तो लेडी हैं पांच इंटरनेशनल ए तो आपका लखनाव वाला है और दूसरा लखनाव के साथ साथ बनारस वाला अब इनके साथ साथ तीन कौन से नए बने एक तो आप लोगों सुनाओगा जेवर एक कुशी नगर और तीसरा बन रहा है भगवान श्रीराम एयरपोर्ट कहां पर आयोती हो तो तीन ये और दो प इसी जरूरिया रखेना एकजाम में आपके आ सकती है जो कुशी नगर और कुशी नगर के साथ साथ में आपका नोवेडा ओल आजीवर वाला तो ये घृम फिल्ट यहूशरफें precisely एयरफोर्ट करोंता फिर इसे एयरपए का जो आवादी से बाहार निकालकर खेत में यानी जंगल में बनाए रहा है आवादी से इनका लेना देना नहीं होता है इसलिए इनको ऐसे जो हमारे एयरपॉर्ट होते हैं उनको कारते हैं Greenfield airport यह अप्लोग और Greenfield एयरपॉर्ट जो जेवर वाला है वह विष्वक एश्या का सबसे बड़ा एयरपॉर्ट बने एक बार मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूं एयरपोर्ट के में दो उल्लेडी एग्जिक्ट करते हैं फस्किस लखनाव सेकंड बनारस और दो कुन से हैं जो तीन नए बन रहे हैं एक जेवर का कुशी नगर का उद्गाटन हो चुका है और भगवान सिरी राम एयरपोर्ट आप लोगों ने मर्यादा पुर्शुत्तम राम सिरी राम अंतर रास के हवाई अड़ा आयोद्या में तो आप लोग नोड कर लेंगे जेवर गोतम भुद्धनगर कुशी नगर कुशी नगर में और आयोद्या में कौन शाय मर्यादा पुर्शुत्तम सिरी राम एयरपोर् क्या मंद्री हैं उन्होंने ये बाते बताई है जो आपके एक्जाम पॉंट व्यू से भी और सरकार ने ये भी कहा है कि सितंबर 2020 में जो इस ऑफ डूइंग बिजनिस जारी हुआ है हमारा भारत का जो नीती आयोग द्वारा जारी किया जाता है उसमें दूसरे नंबर पर हम लोग है इस ओफ डूइंग बिजनेस क्या मतलब क्या होता है जहां पर ब्यापार करने में सुभीता हो आसानी हो वो डिसाइड करती है क्या इस ओफ डूइंग बिजनेस के लिए सबी को समझ में आ रहा है तो यह चीज़े आप लोगों को याद रखनी है अपने एक्जाम पॉंटों व्यू से आप लोगों को बहुत ही मजा आएगा इन चीजों को करते हुए ठीक है इसके साथ आप लोगों को एक याद रखना है क्या कि यहां पर कहां पर अपने उत्तर प्रदेश में एक भारत की पहली स्पोर्ट्स यूनिवस्टी बन रही है वह बन रही है मे मेजर ध्यान चंग खेल विश्विद्याले यह याद रखे लिए वैरी इंपोर्टेंट ए और विश्विद्याले से मुझे याद आया आप लोगों को बता देता हूं इलावाद यूनिवस्टी की स्थापना बताया कोई इलावाद यूनिवस्टी अलीगाड अलीगाड युनिवस्टी बताईए किसी को पता हो तो भी एचियू फटाफट से बताईएगा किसी को पताए तो इलावाद युनिवस्टी का इयर है 1887 और आलिगड़ का है 1920-1920 और भी एचियू का है कियर है अब आगे बात करते हैं यह तो हो गया आपका है आगे बात करते हैं नारी सक्तवी पुर्वकार नारी सक्ती पुरुषकार अब जो है कि उन्होंने एक साथ दोनों सालों के बाट दी हैं तो 2020 का लिख लेंगे आप लोग और 2021 का लिख लेंगे यह बहुत important है और दोनों ही उत्तरप्रदेश से यानि से बहुत सारी महिलाओं को मिले हैं लेकिन हमें किसमें याद रखना है उत्तरप्रदेश तो 2020 के ही उत्तरप्रदेश से यूपी से चुनी नहीं कौन आर्ती राणा और ये कौन से जिले से हैं लखीमपुर्खीरी और यार रिटलेना वही या लखीमपूर खीरी उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा छेत्रफल के अधार पर जिला है यानि लार्जेस्ट एरिया रखता है यह आपनों व्याद रखी है और दूसरे नंबर पर है यूपी से ही 2021 के लिए उन्हें अवाड मिला है उनका नाम है नीर्जा माधव नीर्जा श्राडक यह बनारस यानी बारासी से अधिक है अब लोगों के एक्जाम में कंफ्यूस हो सकता है अगर आप लोगों को लगे आर्प कि इनको याद कैसे लखेंगे तो हम लोग आर्टी को ए आर्टी आई करके इस पहले लिखेंगे और नीर्जा को एन आई एर्जे या नी के बाद ही आएगा तो यह मतलब पहले पहले मतलब 2020 और बाद में यादी 2021 याद हो जाएगा औजेक्टिव सोल करते समय निकेटिव मार्किंग को दूर करने के लिए और अपनी एकुरेशी बढ़ाने के लिए हमें कुछ तोर और तरीकों को अपनाना पड़ता है जिससे एक् आत्मग जो हमारे दंड पढ़ता है उससे हम लोग बची रहें तो इसलिए यह चीजे आप लोग याद करने के तरीके को थोड़ा सा अपने आईकु लेवल का यूज करके और स्ट्रॉंग कर सकते हैं समय समय पर आगे बढ़े माई सब को समझने आ रहा है एक बार जरा मु अब देखेगा एक चीज आप लोगों को बताऊं जो आपके एक्जाम पॉंट और व्यू से क्या आप लोग नोट कर लेंगे इसको फटा-फट से देखेगा अगर हम बात करें यूपी की तो एक है बाबु जी कल्यान ग्राम उन्नती योजना इस योजना का नाम याद सबसे पहले बस आप लोगों को याद रखना है कि यह योजना जो है फर्वरी दोजार बीजार बीजार को समझे लेते हैं बस इसमें आपको कुछी आप नहीं रखना है सबसे पहले बस आप लोगों को याद रखने है कि यह योजना जो है फर्वरी दोजार बीज से चल रही है उत्तर परदेश में और यह संबंदित है किससे सोलर स्ट्रीट लाइट से बस आप लोगों को यह याद रखने है किससे सोलर स्ट्रीट लाइट से तेलिए रहें आगे बढ़ें भाई जो सोलर लाइट होती है आप लोग बताएए मुझे कहां से मिलती है इंको आप लोगों को पताओ किस से संसे सूरिय से यह आप लोग याद रखें ठीक है यानि जो सोलर पैनल है वो कौन से हुजा को किस एनर्जी में कर रहे हैं आप कि आप लोग इसे कमेंट बॉक्स में बताएएगा यह बड़े एक्जाम पॉल्टों किसे इंपोर्टेंट है अब लास्ट टोपिक है आप लोगों को मैं आप लोगों को बता दूं तो वह यह कर रही है किस से लाइट को किसमें यानि प्रिकास को इलक्ट्रिसिटी में कर अब आगे बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के विधान सभा से संबंदित कुछ बाते हैं विधान सभा चुनाव हुए अभी 2022 में हाला कि पांच राजियों में हुए पंजाब 117 विधान सभा सीटे उत्राखंड 70 विधान सभा सीटे मड़ीपुर 60 सीटे गोवाप 40 सीट और यूपी 403 सीटे यहां पर हैं अगर हम बात करें तो विधान सभा का जो किरम है वो अठारवी विधान सभा है कौन सी है अठारवी और साथ चल्णों में सेवन अलगलग फेजिस में यहां पर इलेक्शन हुए और 10 मार्च 2022 को क्या पता चला मुख्य मंतरी का यानि जिस इस विधान सभा की जो डेट थी वो थी 14th of May 2022 यह आप लोग याद रखें बीजी इसमें बहुमत में आई है आप लोगों को पते 255 सीटे जीत कर बस आप लोगों को याद क्या रखना है वो आप लोगों को बता दूं मुख्य मंतरी आपको एक तो याद रखना है आप लो परपूर सदर इनकी विधान सभा सीटें दूसरा आप लोगों को याद रखना है दो उप उख्य मंत्री बड़े एक तो बने हैं कौन आप लोगों को बता होगा पहले केसा प्रसाद मौर है लेकिन वो चुनाव हार गये तो अब वो विधान परिशन से आएंगे आगे दे कितलिक 2030 विधान सभा के स्पीकर कौन है सटेश महना यह आप लोग याद रखाएंगे और यह बी कानपूर सीट से कानपूर की महराज पूर्व जान सवाशेतर से यह है सरवाधिक जो चुनाग हुआ है वो अम्रुवा में हुआ अम्रुवा डिस्टिक में 78 परसेंट लगबग और बलरामपुर में सबसे कम वोटिंग हुई है लगबग 48 परती सब एक सीज आप लोगों को याद रखने बामन मंत्री बने हैं टोटल और बामन में आप लोगों को याद रखना है वेरी वेरी इंपोर्टेंट है पांच क्या बनी है मंत्री बनी है भूम है यह आप लोगों को याद रखने बहुत ही ज्यादा के लिए आगे बढ़ें जल्दी बताईएगा तो यह था उत्तर प्रदेश के विधान सभाव से संबंदित कुछ डेटा उम